है hemisphere properties लंबी अवधि के लिए खरीदना चाहते हैं, बताइए ये नाम कैसा लग रहा है?
हेमिस्फीयर का रियल एस्टेट तो अभी ठीक ही है, प्रॉब्लम यही हो जा रही है कि बहुत तेज़ी से प्राइसेस बढ़े जा रहे हैं ना। अदरवाइज रियल एस्टेट में अभी भी कोई दिक्कत है नहीं, रियल एस्टेट हो या रियल एस्टेट एंसिलरी हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा, इस बीच कई दर्शकों ने hemisphere properties जिस पे अभी हमने बात की उसके बारे में आ, अपनी टिप्पणियां रखी हैं, तो उसमें आ, जैसे सुशील आनंद जी कुछ कुछ चीज़ें बता रहे हैं कि ये हेमिस्फेयर के बारे में कुछ तथ्य रखना चाहते हैं। तो ये कह रहे हैं कि ये सरकारी कंपनी है, इसके पास लैंड बैंक है जिसकी कीमत बीस हज़ार हज़ार करोड़, नहीं बीस हज़ार हज़ार तो नहीं होगा या बीस हज़ार ही होगा, तो आप नंबर में हज़ार लिख दें, उसके बाद फिर शब्द में भी हज़ार लिख दें, वो तो फिर मतलब खैर, तो कुल मिलाकर के इसके पास लैंड बैंक है बीस हज़ार करोड़ रुपए का। इस फैक्ट को देखने के बाद क्या नज़रिए में कोई बदलाव आएगा?
देखिए, इसका मतलब ये है कि आप इसमें फिर कहानी क्या बन सकती है वो मैं बताता हूँ। देखिए, मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है क्या लैंड बैंक है और क्या है। मैं बात करता हूँ कंपनी के पास सेल्स होना चाहिए, प्रॉफिट होना चाहिए। आप लैंड बैंक की बात करते हैं, सेल्स आपका है नहीं, तो ये पॉसिबिलिटी है कि आपके पास लैंड है तो आप लैंड को बेच दें और उससे जो पैसा आएगा वो आपके डायरेक्ट बॉटम लाइन को यानी प्रॉफिट को कंट्रीब्यूट करेगा। और चूंकि ये सरकारी कंपनी है तो हो सकता है उसका एक बड़ा हिस्सा आपको डिविडेंड मिले। ये आपका पोटेंशियल बेनिफिट हो सकता है, इस चीज़ से मैं इनकार नहीं करता। लेकिन पहली चीज़ मुझे ये नहीं पता कि इनका लैंड बैंक कितना है। दूसरी चीज़ मुझे ये नहीं पता कि वो लैंड बैंक है तो क्या वो बिकने वाला है। लैंड बैंक से तो कोई लैंड पार्सल आपके पास हो सकता है, बेचेंगे नहीं तो पैसा आएगा नहीं। वैसे काम धंधा तो आप कुछ कर नहीं रहे हैं कि सेल्स आपका कुछ बने। एक ही चीज़ है कि आपके पास एक विरासत में ज़मीन पड़ी हुई है, उसको आप बेच के पैसा ला सकते हैं, लाएंगे उसका डिविडेंड देंगे, वो फायदा हो सकता है।
जी। जी, अ, जी। अ, ये दरअसल कंपनी फॉर्म ही की गई डिसइन्वेस्टमेंट प्रोसेस के लिए, तो अगर इसका काम ही है, इसका कोई सेट बिजनेस है ही नहीं, इसका एक ही बिजनेस ये है कि जितनी सरकारी संपत्तियां हैं उनको एक जगह इकट्ठा किया जाए और फिर अ, उस लैंड बैंक का मोनेटाइजेशन किया जाए।
हम्म।
अगर इसका सोल पर्पस यही है तो हम इसमें मतलब सेल्स और प्रॉफिट वाले आंकड़े क्या देखें, वो तो मतलब अ, हमारा तरीका ही जो पहले हमने जिस तरीके से इसको देखना शुरू किया वो शायद सही नहीं था।
अच्छा, पहली चीज़ की मुझे बहुत ज़्यादा आइडिया इस कंपनी के बारे में था नहीं, लेकिन आपने बोला तो मैंने फटाफट पढ़ा और पढ़ के यही है कि इसका एसेट कंसोलिडेशन हो रहा है और उसका फिर डिस्पोजल होगा। तो अगर ये उम्मीद है कि एसेट कंसोलिडेशन जो ये लिख रहे हैं करेंगे और उसके बाद उसका डिस्पोजल होगा, उससे पैसा आएगा, तो अल्टीमेटली वो कंट्रीब्यूट करेगा डायरेक्टली टू the bottom में, तो और कोई काम नहीं है। देखिए, अगर वो है तो फिर जितना आपके उसका अर्निंग होता है वो सब आपके सीधा का सीधा प्रॉफिट में कंट्रीब्यूट करेगा, आपके लिए फ़ायदा कर सकता है। लेकिन वो बिजनेस मेरे समझ की बात नहीं है।
तो उसका कितना फ़ायदा है, कितना बिकता है, क्या आता है, वो मेरे समझ के बाहर की चीज़ है।
जी।
जो पता है जिनको, जिन्होंने उसका इवैल्यूएशन किया है कि इतना लैंड बैंक है इनके पास, इतना एसेट क्रिएट हुआ है जो बिकेगा और उसके ऊपर में इतना आपका रेवेन्यू, अ, उतना, अ, रेवेन्यू आएगा जो डायरेक्टली बॉटम लाइन को कंट्रीब्यूट करेगा और फाइनली एज डिविडेंड कंट्रीब्यूट करेगा वो अर्निंग्स को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। वो व्यू से आप रहना चाहते हैं तो सम फाइन डे हो सकता है कि डिसइन्वेस्ट हो, ये एसेट्स बिके, उसका पैसा आए और आपको उसमें फायदा मिले।
जी। तो क्या इसको लेकर के भरोसा इसलिए बढ़ रहा है कि अब अगर मोदी 3.0, 3.0 की कहानी लोगों के मन में साफ हो रही है, तो लोगों को ये लग रहा है कि ये कंपनी जिस वजह से बनाई गई कि सरकारी लैंड बैंक के मोनेटाइजेशन के लिए, वो काम पूरा होगा, उसमें कोई अड़चन नहीं आएगी। ये लोगों को दिख रहा है कि अभी चुनाव से पहले नहीं, चुनाव के बाद ये काम होगा। तो उस आशा में ये अभी से लोग अपने पोर्टफोलियो में इसे भर रहे हैं।
भरे राजीव जी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपको किसी चीज़ के लिए दौड़ लगानी चाहिए। ऐसा तो नहीं है ना कि कल के कल आप सारा एसेट बीच बेच के उसका पैसा लेके चले आ रहे हैं। तो अगर आपने उस थियरी पे भी काम करना है तो धीरे-धीरे कभी जब मिलता है शांति से तो नीचे लीजिए, ऐसे दौड़-दौड़ के लेके कल ट्रेन छूटी जा रही है, ऐसा काम क्यों करना है?
जी।
मे बी मैं पहली चीज़ कि मैं जान नहीं रहा हूँ इसमें बहुत डिटेल, तो मैं उसको ओपिनियन देने के लिए बहुत ज़्यादा क्वालिफाइड भी नहीं हूँ, लेकिन मेरा बेसिक सेंस यही कहता है कि मैं दौड़ के तो नहीं खरीदता। और ऐसा नहीं है कि अगर मोदी 3.0 है तो भाई वो तो मई जून जुलाई, और ऐसा नहीं है कि मई में आते ही जून में डाइवेस्टमेंट कर देंगे, उसमें भी थोड़ा टाइम लगेगा। बीच में मार्केट में करेक्शन हो जाता है, आपको अच्छे दाम पे मिल जाएगा, तब ले लीजिए अगर यही व्यू है तो।
जी।
मेरा तो ये व्यू नहीं है, मुझे पता नहीं है, मैं पहले भी कह रहा हूँ क्या भी, लेकिन है भी तो अपने दाम पे लीजिए, इतना बढ़ के लेने की क्या जरूरत है।
जी। जी। वैसे ये एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है, बहुत बढ़िया उदाहरण है कि कैसे एक इन्फॉर्मेशन आपके पूरे व्यू पॉइंट को बदल देती है कि जैसे ही मतलब ज़ीरो सेल्स का आंकड़ा मुझे चौंका रहा था कि भाई ये ज़ीरो सेल्स है, फिर इसके शेयर भाव इस तरह से बढ़ने का मतलब क्या है। और आमतौर पे ऐसे किस्से हमें बिल्कुल पेनी स्टॉक्स में देखने को मिलते हैं, तो सीधे रेड फ्लैग उस तरह का उठ गया सामने। अ, लेकिन यहाँ पे कहानी एकदम से बदली हुई नजर आई। जैसे ही आपके पास एक सेट ऑफ इंफॉर्मेशन आता है कि भाई ये सरकारी कंपनी है और इसके पास लैंड बैंक है और इसका काम ही है लैंड बैंक को मोनेटाइज करना, तो ये सेट ऑफ इंफॉर्मेशन आते ही देखने का नजरिया सारा बदल जाता है।